सो, हम पॉइंट पे आए थे, हमारा जो पॉइंट था, okay recording in progress ready है। अब हम बात थे यहाँ पे, आप देखिएगा सबसे बड़ा पॉइंट देखिएगा यहाँ। अगर यहाँ पे दो होते और अपने नहीं होते, डाउनलाइन के दो दो तीन तीन चार चार होते, आपको पता है यार एक्चुअल प्रॉफिट छह से सात जनरेशन का, छह से सात जनरेशन का नहीं है। एक्चुअल प्रॉफिट अगर तीन लाख पे भी आप काम करो ना, तीन लाख पे ओनली, आज बता रहा हूं मैं, सिर्फ तीन लाख पे, तो नाइंटी जनरेशन का प्रॉफिट हमें आता है। कैलकुलेट कीजिएगा अपने आप से, मैं आज बता रहा हूं आप सभी को। White three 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 three, ninety generation से प्रॉफिट आता है। नाइंटी जनरेशन का, जनरेशन का मतलब कि अगर आज आप सिक्स डिजिट अर्नर बन गए, आपने अपने काम का प्रोपोगंडा प्रॉपर कर दिया है, आपने बना दिया और आप प्रॉपर तरीके से काम कर रहे हो, आप अगले पांच साल तक अगर क्राउन रैंक पे भी रहोगे तो आपकी इनकम कभी एक लाख रुपए से नीचे आ ही नहीं सकती। ये है उसका रीजन मैं कह रहा हूं। और एक बात और बता रहा हूं, एक लाख मिनिमम बता रहा हूं, और जिसने इस पे प्रॉपर काम किया उसकी इनकम पांच साल के अंदर अगर टॉप इनकम की बात बोलूं तो पांच लाख भी जाएगी इजीली, इसी रैंक। बेनिफिट उठाओ ब्रदर, इसके बेनिफिट क्यों नहीं उठा रहे आप? मार्केट के अंदर बहुत सारी डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज हैं जिनको डायरेक्ट से ही प्रॉफिट आता है, एक जनरेशन से ही प्रॉफिट आता है, कुछ खास नहीं होता, कुछ भी नहीं होता है, वो पिस जाते हैं डायरेक्ट में ही, दस दस स्पॉन्सर्ड क्रिएट करते हैं, पचास पचास बनेंगे। इनकम पूछो आठ हजार, हमारे वाले से पूछो, एक स्पॉन्सर राजकुमार जी ने डायरेक्ट में करवाया बाईस हजार इनकम, वो लो। ये देखिए आप, आप अपने आप से इस सवाल को कीजिएगा ब्रदर, आपको खुद जवाब मिलने स्टार्ट होने लगेगा। तो ये होता है business. Actual problem is actual solution. अगर हम देखते हैं इस चीज पे हम जाते हैं तो जस्ट ये आप हो, आपका बिजनेस ना पता कैसे बनता है, ये आप हो, आपने तीन स्पॉन्सर्ड किए, एक दो तीन, जस्ट एक दो, आपने तीन स्पॉन्सर्ड किए, कितने? तीन, ठीक है। अब अगर आप प्रॉपर तरीके से काम करो, अपने आप को कंफर्ट में ना लाकर अपने आप को डायरेक्ट टू डायरेक्ट स्पॉन्सर्ड करते, ये भी काम करेंगे, सेम ही काम, एक तीन एक एक दो। देखिए अपने स्ट्रक्चर को और इसको मैच करते रहना।
हमारा बिजनेस ऐसे काम करता है। अब इन्होंने भी सेम ही काम किया, जब प्रॉपर गाइड किया, ये भी अपने काम से भटक नहीं रहे। अब इनको और बना देता हूं, एक दो तीन, एक दो, एक दो तीन। आप हैरान हो जाओगे इस बात से जब आप इसको स्ट्रक्चर को देखोगे। फिर आप अपने टीम का स्ट्रक्चर देखिए, आपका टीम का स्ट्रक्चर क्या बोलता है। ये बोलता है हमारा जो आप सिस्टम बताते हो ना, मैट्रिक्स, ये बोलता है वो। रेज your hand, कौन कहता है कि उसका जो स्ट्रक्चर है सेम ऐसे डील कर रहा है? प्लीज एनीवन। इनकम के बेनिफिट यहां पता चलते हैं, ऐसे मैदान में पता चलता है। अब इसी पे मैं एक बार प्लस और कर देता हूं, हमारे पास वक्त है। ये देखिए आप, इस पेज पे नहीं आएगा बट मैं ट्राई कर रहा हूं। मैंने ट्राई करने की कोशिश की है। और जब ऐसा जाल होता है ना तो पैसा भी ऐसे होता है और बेनिफिट भी ऐसे होते हैं भरपूर, और बिजनेस भी ऐसा ही होता है। और मैं सच बताऊं, टन टन करके मैसेज देखने के अलावा जरूरत ही नहीं पड़ती कि महीने का बिजनेस कैलकुलेट भी करना। यह है एक्यूरेट ट्रैक हमारे काम करने का।
अब तुम कितने इससे बाहर हो, कोई किसी की ये वाली टांग है तो किसी की ये है, किसी की ये है, किसी की ये है तो किसी की ये तुम्हें पता है अपना स्ट्रक्चर मैं नहीं जानता। बट आज से हम चैलेंज लेते हैं, ये हमारा सेकंड पॉइंट है। One direct to direct sponsor कि मैंने इस महीने का चैलेंज लिया था, पहला डायरेक्ट स्पॉन्सर्ड का, फिर लिया था डायरेक्ट का भी एक डायरेक्ट स्पॉन्सर्ड करवाना है। ये मेरा वादा है अपने आप से एनी रैंक किसी भी रैंक से हो डायरेक्ट का, दो डायरेक्ट है, दोनों के दो दो, दोनों के एक एक होने चाहिए। और उनसे भी ये वादा करवाना है। ये आप पर्टिकुलर पीपल तक खुद जाओ नीचे तक। एक एक व्यक्ति से काम करवाने पे आपने भगाना है ऑटोमेटिक वो काम करेंगे। जनरेशन इनकम बेनिफिट जो मैंने आपको बताया, तुम्हारे पास जब है ही एक लाइन तो तुम्हारी इनकम नीचे को आएगी ना। जब ये जाल अगर तुम्हारे पास होता तो तुम्हारी इनकम नीचे आती क्या? अरे ऊपर को बढ़ती जनरेशन में इनकम, पता है आपको? आप ब्रांड एम्बेसडर बन के देखो, जनरेशन में इनकम ऊपर को बढ़ती है। क्यों बढ़ती है? क्यों? क्योंकि बिज़नेस ऐसे होता है वाइट, ना कि ऐसे। आप अपने बिज़नेस को ऐसे बना के बैठे हो, द रीजन इज़ तुम्हारी इनकम भी ऐसे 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 हो रही है, वो हाथ जोड़ रही है लास्ट में। इनकम वाइड होगी ब्रदर जब बिज़नेस वाइड होगा। इसीलिए इस पे आप सभी को फोकस करना है। जनरेशन का इनकम के बेनिफिट आपको हो गए। Future benefit is the important benefit. आज तो कमा रहे हो, आज क्या खर्चा है तुम्हारा? सभी का खर्चा कितना है ब्रदर? खाना पीना, गाड़ी, ऐश, मस्ती, ड्रीम, शौक, लेना देना, घूमना पीना, ब्यूटी पार्लर, ये वो सो, यही है ना। कल की ज़िम्मेदारी, कल की टेंशन किस किस को है? शादी होनी है, बच्चे होने हैं, परिवार होगा, बच्चे पढ़ाने, स्कूल, ये वो। अगर तुम्हें ये टेंशन एक्चुअली में आ गई ना, मैं आज कह रहा हूँ आपको ये बात, नींद नहीं आएगी रात को। और आनी चाहिए, इस टेंशन आनी बुरी बात नहीं है। ब्रेन की एक्सरसाइज का पहला पार्ट है टेंशन। मैं आज कह रहा हूँ ये बात, विदाउट टेंशन हमारा ब्रेन सो जाता है, और ब्रेन सो गया ना, ये तो जगाया भी, और ये होनी चाहिए। मैं आज बता रहा हूँ सभी, ये टेंशन जब होगी तो तुम आज की इनकम के लिए नहीं भागोगे, फ्यूचर की इनकम के लिए भागोगे। और आज की इनकम के लिए भागना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है ब्रदर, फ्यूचर की इनकम के लिए भागना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आज से अपने फ्यूचर का अंदाजा लगा लेना। अगर ऐसे ऐसे जा रही है ना, मैं कह रहा हूँ इनकम टीम ऐसे ऐसे जा रही है, ऐसे ऐसे लास्ट में हाथ जोड़ेगी ऐसे, और फिर आपको भेजेगी। इसको ऐसे स्ट्रक्चर वाइड करो, हाथ इकट्ठे ही ना हो पाए। कभी भी पैसा ऐसे ना उठाना पड़े, जब भी उठाना पड़े तो ऐसे, ये भर के एकदम।
ये होता है भी, ये होती है positive lines and positive points कि बाजू में पैसा आना चाहिए, हाथ में पैसा आ गया ये तो नौकरी से भी आ रहा है। मुट्ठी भर पैसा करके क्या कर लोगे? मुट्ठी भर दाने जो है वो कौवा खा जाता है, मुट्ठी भर जो है वो आज की डेट में बच्चा चीज ही खा जाता है, मुट्ठी भर पैसा आज की डेट में तो पंडित ले जाते हैं दान में। और तुम भी उतना ही कमाओगे तो वो मुट्ठी बच्चे को दोगे, पंडित को दोगे, घर वालों को दोगे, खुद के खाने के लिए दोगे, किस किस को दोगे? इसीलिए ऐसे पैसा आना चाहिए, ऐसे दोनों हाथ, और वो बिजनेस भी ऐसा होना चाहिए, तभी ऐसे आता है, ऐसे नहीं आता है। अपने बिजनेस को वन टू देखिए, one direct to direct sponsor is a compulsory, इस महीने चैलेंज ले लेना। सेकंड बेनिफिट, नेक्स्ट बेनिफिट देखिए, अपने डाउनलाइन को ये बात भी बता देना, अगर आईसी होगी क्यों लास्ट के दिन आरबीटी के लिए भागना है भाई, जरूरत ही नहीं है, वहीं से बेनिफिट हो जाएगा। समरी बेनिफिट आप सभी के लिए ये भी है, डायरेक्ट टू डायरेक्ट स्पॉन्सर से तुम्हारा स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनेगा, अगर तुमने मेरे साथ ये चैलेंज छह महीने ट्राई करके देख लिया, छह महीने बाद ऐसी होगी टीम, मैं आज कह रहा हूं, और इनकम भी ऐसी होगी, वैसी नहीं होगी जो आप लोगों को मैं समझा रहा हूं, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे। अगर इस महीने का टारगेट किस किसने सेट किया है, drop message please, fast come fast, fast कीजिएगा, मैसेज ड्रॉप कीजिएगा जिसने टारगेट सेट किया। सीनियर मैंने टारगेट सेट किया है, मेरा इस महीने का वॉल्यूम मैं इतना क्रिएट करूंगा, प्लीज फास्ट। यस जी सीनियर जी जी किया है, okay, thank you, thank you so much, thank you, thank you so much, thank you so much. देखिए यार ब्रदर, मेरे लिए नहीं करना है, मुझे फर्क नहीं पड़ता है आपका थोड़ा बिजनेस हो ज्यादा बिजनेस हो, मेरे को तो बैठ के इनकम आ रही है आ रही है। मैं विजिट पे जाता हूँ, इजीली जाता हूँ, गाड़ी में जाता हूँ, रिलैक्स होके विजिट करूंगा, वापस आऊंगा। बट आपके लिए आपकी इनकम का बेहतर होना बहुत जरूरी है, because अभी अभी आपकी कामयाबी आपके हाथ में आई है। अभी अभी एक बात सच बताऊं, कान में रखना, किसी को बताना मत। अभी अभी चाहे तुमने दो लाख कमाया, चाहे गाड़ी खरीदी, अभी अभी तो आपके घर वालों को भी ये लगता है गाड़ी कहीं ले ना जाए एजेंसी वाले, मन में बता रहा हूं मैं आज आपको सच्चाई बता रहा हूं ब्रदर, मेरी बात, मैं बी फ्रैंक हूं अपनी कम्युनिटी के साथ। अभी अभी तो घर वालों को भी ये लगता है कि सच में कमा, असली कमाई पता कब दिखती है, असली कमाई पता कब दिखती है, जब घर की जिम्मेदारी का बोझ तुम्हारे कंधे पे हो और तुम घर वालों को बोलो, जब घर वाले कहते हैं कि बेटा अकेला है तू, तू ही देख रहा है घर, तुम कहो कि ये मत सोचो, दिल खोल के खर्च करो। और उस गांव के अंदर जहां तुम्हारा घर है ब्रदर, वहां एक छोटा सा महल बनाना स्टार्ट कर दो। मैंने ये चीज आजमाई ना, मैं कर रहा हूं ना, तब लगता है पता कि नहीं कोई है, कोई पड़ा है चक्कर में, कोई कमा रहा है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है हम सभी के। तो आप अपने टारगेट को सेट कीजिएगा, अपने वॉल्यूम को सेट कीजिएगा। अगर बड़ा बिजनेस होगा, आप सभी को पता है इनकम बड़ी होगी, इनकम टैक्स के बेनिफिट बड़े होंगे, एक सबसे बड़ी बात कि अगर आपको बिज़नेस वॉल्यूम का टारगेट आप कर देते हो तो आपके माइंड में एक चीज़ याद रखिए, सबसे ज़्यादा बिज़नेस हमें मिलता है हमारी न्यू टीम से, हमारी न्यू टीम से। तो मोस्ट प्रोबेबली जब आपने टारगेट सेट किया है पूरे महीने का तो आपको यह भी पता लग जाएगा कि मैंने अपना वक्त कहाँ कहाँ पे और किस किस को देना है। अक्सर लोगों के टारगेट ऐसे क्यों हो जाते हैं, क्राउन्स के कहीं के होते हैं। सीनियर जी, हमने एक तारीख को सोचा था दस लाख बिज़नेस करेंगे, बट जब तक तीस तारीख आता है सीनियर जी, फिर हमारे मन में ये रहता है कि चल दो लाख ही काफ़ी है, दो हो जाए बहुत है। वाई क्यों? क्योंकि आपका एक्चुअल टारगेट क्लियर तो होता है, टारगेट क्लियर होता है, आपको दिख रहा होता है, बट उसके लिए प्लान नहीं होता है, उसके लिए एग्जीक्यूशन के लिए कुछ प्लान ही नहीं होता है, वो कैसे पूरा होगा वो नहीं होता है। जस्ट लाइक that कि मुझे पता है मैंने मकान बनाना है और मकान बनाना मेरा टारगेट है, बट उसके लिए मटेरियल का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसकी कैलकुलेशन होना ज़रूरी है कि मेरे पास ईंट, बजरी, रेत, ये वो सो ये सामान लगेगा। दैट मीन्स मैंने टारगेट लिया है फॉर फॉर एग्जांपल कि अगर मैंने टारगेट लिया है इस महीने का, यहाँ पे मान लो मैंने टेन लाख का टारगेट लिया है, मेरे पास जो है वो मुझे टेन लाख की ज़रूरत है, टेन लाख बिज़नेस मैं हिट करना चाहता हूँ, अपने पर्सनल कम्युनिटी से मैंने टारगेट ले लिया, तो I decide only ten lakh लिखना ही मेरा टारगेट नहीं है ब्रदर, मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके बाद टेन लाख लिख दिया, इसके बाद मैं करूँगा प्लान। मैंने क्या प्लान, मैं प्लान क्या करूँगा, फॉर एग्जाम्पल मैंने टेन लाख का प्लान लिया था, अब मैं करूँगा यहाँ पे टेन लाख को प्लान करूँगा। प्लान किसके साथ करूँगा मैं? प्लान प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए मुझे क्या चाहिए, प्लान मेरे पास है, जस्ट लाइक सॉरी, प्लान किसके साथ करूँगा, लीडर के साथ, जो डायरेक्ट पार्टनर हो गए मेरे, उनके साथ मैंने प्लान कर लिया। डायरेक्ट पार्टनर के साथ जब मैंने प्लान किया तो वो किसके साथ प्लान करेंगे, टीम के साथ। उन्होंने टीम के साथ प्लान किया, फिर हमें पूरा स्ट्रक्चर पता चलेगा, कौन कितना बिज़नेस निकाल सकता है, कौन सा टीम मेंबर कितना वॉल्यूम दे सकता है, कौन सा लीडर कितना वॉल्यूम दे सकता है। पूरा सेटअप किया। फिर मैंने क्या किया, उसको रिटर्न पे अपनी नोटबुक पे रखा, नोटबुक पे रखा, टीम के साथ डिस्कस हो गया वो प्लान, टीम के लिए मैंने प्लान बना दिया। अगर मुझे इतना बिज़नेस टीम से चाहिए तो कौन से ग्रुप से कितना आ सकता है, कौन से ग्रुप से कितना आ सकता है, कौन से ग्रुप से कितना। प्रॉब्लम इज़ दैट कि प्रॉब्लम सबसे बड़ी है कि ग्रुप है ही एक तो कितना कराएगा, है ही एक डाउनलाइन, उसके डाउन में चार की टीम है। अगर चार डाउनलाइन है, चार चार की टीम है, तो चार ग्रुप है मेरे पास, ग्रुप ही एक है। तो पहले अपने बिज़नेस को ब्रदर बाइट करो, और जहाँ पे प्लान एग्जीक्यूट होता है, जस्ट लाइक टेन लाख का प्लान आपने किया हुआ है, आपको जो है यहाँ बेनिफिट हो गए, आपने डायरेक्ट पार्टनर के साथ शेयर किया, देन प्लान करने से नहीं, उसके बाद आपने अपने टीम के साथ डिस्कस किया, प्लान नहीं, टीम के साथ वो डिस्कस किया जिसके बेनिफिट उन्हें दिखे, टीम को बेनिफिट दिखाए उनके सेल के, डायरेक्ट पार्टनर को बेनिफिट दिखाए टीम के क्लोजिंग्स के, टीम के रिजल्ट के और अपना बेनिफिट निकाला, अपना टारगेट सेट। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होती है कि आपको टारगेट सेट करना बहुत जरूरी है ब्रदर। अगर आप विदाउट एंड वॉल्यूम का टारगेट सेट नहीं करके चल रहे हो तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। मैं आप बता रहा हूं आपको प्रॉब्लम ही क्रिएट हो जाएगी। बिग वॉल्यूम बिग इनकम आपकी डेफिनेटली होगी, टीडीएस के बेनिफिट आपको होंगे, आप जो है वो बेसिक पे काम कर पाओगे, बिल्कुल डीप लाइन पे आप काम कर पाओगे। अगर आप डीप लाइन पे काम करोगे तो यहां से आपकी टीम के साथ डायरेक्ट टच चला जाएगा। डायरेक्ट टच का मतलब पता क्या होता है? मैं यहां पर बैठा हूं, आज भी मेरा हर क्राउन मुझसे डायरेक्ट बात कर सकता है, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ले सकता है और मैं देता हूं। जो चीज मुझे लगती है कि ये प्रॉब्लम ऐसी है, ये सिर्फ टी डाउन या इंफॉर्मेशन रॉन्ग है, कुछ भी है, उसको आप जो है वो हायरार्की के माध्यम से मेरे तक आने दो। Just like upline, super upline, duper upline, ये वो, सो हायरार्की के माध्यम से मेरे जो मुझे लगता है कि प्रॉब्लम, बिजनेस प्रॉब्लम, उसका सॉल्यूशन मैं डायरेक्ट दे सकता हूं। जस्ट लाइक मैं सब सब खराब हो रहे हैं आज की डेट में, होते हैं कई लोगों के, मेरा किसी के साथ खराब नहीं है। अक्सर खराब होने का रीजन क्या होता है, जस्ट लाइक मैं जो है मेरे पास मान लो हिमांशु जी अभी मेरे स्क्रीन पे है और हिमांशु जी मेरे पास एक प्रॉब्लम लेके आए। प्रॉब्लम इज सीनियर जी मेरी कम्युनिटी में तकरीबन टेन मेंबर न्यू है, टेन ओल्ड है। न्यू एग्जीक्यूट करते हैं बट ओल्ड के साथ उनका सेटअप भी वैसा ही बन रहा है, वो ढल नहीं पा रहे हैं, वो उनको चला नहीं पा रहे। इट्स अ इसके लिए अगर मैं बोलूं कि पहले अपने के पास जाओ या किसी के पास जाओ, नहीं, गलत बात। इसका आंसर आप डायरेक्टली दे सकते हो, इसका मैंने डायरेक्ट आंसर दिया। But second question is just like Vishal ji मेरे सामने, विशाल जी मुझसे क्वेश्चन करते हैं, सीनियर जी मेरी कम्युनिटी है, मैंने यहां से यहां शिफ्ट करनी थी, मैंने उस दूसरे ऑफिस भेजनी थी, वहां पे अपलाइन है, ये डाउनलाइन है, इसका ये नहीं बन रहा है, इसका वो नहीं बन रहा है। नॉट अ क्वेश्चन यार, जस्ट डिस्कशन। ये क्वेश्चन मुझे प्रॉपर इनसे पता नहीं चलने वाला है। ये क्वेश्चन प्रॉपर मेरे तक तब आएगा जब पहले इनके अपलाइन के पास जाएगा, upline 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 upline, then मेरे पास आएगा। इस टाइप के सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन समझिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर आपने बाय हायरार्की देना है अपनी टीम में। बट फर्स्ट क्वेश्चन ही जिसका आंसर आपने डायरेक्टली देना है वो क्वेश्चन क्या है? Business question, only point to point question, point to point talk. अक्सर इसमें उलझन होती है, जा रहे डुपर अपलाइन के पास जा, मेरे पास सभी आते, मेरे डाउनलाइन ने कभी नहीं बोला कि आपके पास डायरेक्ट जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि मैं इस बात को समझता हूं, जो चीज मुझे लगती है चैलेंजेबल है।
हो रहा है, अप डाउन जा रहा है, वो सॉल्यूशन डायरेक्ट एंड इमीडिएट देना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, चाहे आपकी दसवीं जनरेशन वाला व्यक्ति भी आपसे आंसर पूछ रहा हो। होप सो ये पॉइंट आपको बहुत बेस्ट लगा और आप काम में आएगा। एंड उस पर होगा कि आप टीम के टच में जाना गलत बात नहीं है। टीम टच का मतलब पता क्या होता है, एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती है। जस्ट लाइक आप सब, बट फिर भी मैं बाय हायरार्की लाता हूँ, बट कभी ऐसा फील नहीं होने दूँगा कि मैंने आपको जवाब नहीं दिया आपके क्वेश्चन का। मैं आंसर फिर भी इमीडिएट दूँगा। अगर मुझे मान लो विशाल जी ने कोई प्रॉब्लम शेयर की है और मुझे हायरार्की के माध्यम से चाहिए, तो विशाल जी की प्रॉब्लम मेरे तक कब आए ये बात की बात है, बट मैं डायरेक्टली कॉल कर दूँगा इनके ऊपर वाले सीनियर को कि एक्चुअल में विशाल जी ऐसी प्रॉब्लम में है तो उनका कॉल आया था और आप इसके ऊपर प्रॉब्लम्स को देखिएगा, अगर आप सॉल्व कर सकते हो तो बेटर देन, नहीं तो आप प्रॉब्लम को जानिए और मुझ तक पहुंचाइए, मैं उन्हें तुरंत सॉल्यूशन देना चाहता हूँ, आपको दूँगा और आप उन्हें दीजिएगा। इससे क्या हुआ, मैंने सॉल्यूशन दिया बट इमीडिएटली एक बात को ध्यान रखिएगा, देखिए अगर मुझे आज जिस चीज की जरूरत है मुझे वो चीज पाँच दिन बाद मिल रही है ब्रदर, तो मैं कभी अपनी लाइफ से सेटिस्फाई नहीं होने वाला। आपके डाउनलाइन को, आपके टीम मेंबर के पास सिर्फ पंद्रह दिन की पॉजिटिविटी उसके अंदर बची है, दस दिन की पॉजिटिविटी उसके अंदर बची, वो शो नहीं होगी। आप इतने ऑब्जर्वर नहीं हो, मैं फिर कह रहा हूँ आपको, आप जान लगा दो, पसीना बहा दो, ताकत लगा दो, दिन रात अपनी टीम में घुस जाओ, आपको रेवोल्यूशन नजर आ जाएगा, हर प्रॉब्लम नजर आ जाएगी। थिंग इज कि मैं फिर से ये बात कह रहा हूँ कि आपको नहीं पता होती है आपके डाउनलाइन के अंदर कितनी पेशेंस पावर बची है। हमें लगता है ये पुराना, ये एक्सपीरियंस्ड है, ये लीडर है, इसको टाइम हो गया है, कोई इशू नहीं, ये कर लेगा, बट ऐसा नहीं होता है ब्रदर। वो बहुत ब्रेक हुआ होता है इनडायरेक्ट वे में, अगर हम देखें इंटरनली उसको देखें वो ब्रेक हुआ होता है। द पॉइंट इज कि हमें जरूरत होती है कि उस व्यक्ति को इमीडिएट सॉल्यूशन देने की। आप ये बोल के मत टरकाइएगा उसे कि ये लीडर है, कर देंगे, तेरे लिए हम बैठे हैं, तेरे लिए सॉल्यूशन कर देंगे, ऐसा नहीं होने वाला। आप इमीडिएट उसे सॉल्यूशन दीजिएगा, इमीडिएट उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कीजिएगा, चाहे वो डायरेक्ट सॉल्व करने वाली प्रॉब्लम है, चाहे वो बाय हायरार्की। इससे क्या होगा, पैरा बेनिफिट आपका, आपके डाउनलाइन, आपके अपलाइन का कभी बॉन्ड खराब नहीं होगा। और मैं कभी चाहता भी नहीं हूं, ना मेरा खुद का हुआ है, ना मेरी टीम में किसी का होना चाहिए। नेक्स्ट दूसरा बेनिफिट क्या होगा, देना चाह रहे थे उससे मिलने वाला था, वो सिखाओगे, कल के लिए आधे से ज्यादा प्रॉब्लम अपने से ही सॉल्व कर देंगे। ओके, और नेक्स्ट इज अगर डायरेक्ट सॉल्यूशन वाला प्रॉब्लम है से दोगे तो बेनिफिट आपके सारे के सारे डाउनलाइंस हर साइड से। होप सो आपको ये पॉइंट भी समझ आया और आप ऐसा भी करोगे। और आपने साइड प्लीज लास्ट में मैं पूछूँगा, मैं ये अपने पास लिख रहे हैं, तुम तो नहीं बताओगे, मैं लिख देता हूँ।
मैंने लिख दिया है, मैं पूछूँगा लास्ट लास्ट में जो है आप कितना टारगेट लेके चल रहे हो इस महीने का, आप ये भी साथ के साथ प्लान करें एंड सोचते रहें। अब आते अभी सिर्फ़ तीन ही पॉइंट हुए हैं यार, मेरी मीटिंग में थोड़ा लंबी चली जाती है। ओके, अब आते का इस, इस पॉइंट का ये जो वर्ड मैंने हाईलाइट किया हुआ, इस पॉइंट का जो महत्व है ना, पूरी लाइन में इसका जो महत्व है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, समझिएगा बात, इंपॉर्टेंट है। लीडर तो आप क्रिएट कर रहे हो, आपने वही पुराने वाला पकड़ा सीनियर जी, मैंने उसको रेनोवेट किया जी। देखो कोठी पुरानी है, बंगला पुराना है, तुम उसका रंग बदल सकते हो, तुम उसमें डेकोरेशन कर, उसका स्ट्रक्चर बदल सकते हो, वो जैसा बन गया वैसा ही बनेगा। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए बचपन में हमारे जो ये नाक ऐसा बना हुआ है, किसी का फेस गोल बना हुआ है, किसी का पतला बना हुआ है, ये सब बचपन में स्ट्रक्चर पेरेंट्स ने दिया है। दादियाँ, मम्मियाँ नाक दबा दबा के दबा दबा के फेस को डिजाइन करती थी, आर्ट आर्ट करते थे हमारे फेस का। क्या आज सुबह उठ के आपने अपने नाक को पकड़ना लंबा हो जाएगा? अपने फेस को दबाना गोल हो जाएगा, मोटे हो जाओगे? नहीं, एक टाइम पीरियड होता है। You need every month five new leader. आपको जरूरत है कि हर महीने आप पाँच नए लोगों को टारगेट करो। आप चाहे आपके डायरेक्ट से एक उठाया, एक डाउनलाइन डाउनलाइन के डायरेक्ट से उठाया, एक टीम से, आपने क्लियर करना है चार को निकाल के उनको ये नहीं बताना कि तुम्हें लास्ट के छह महीने में क्राउन निकालना है, ये बात पहले नहीं बतानी है। उन्हें ये बताना है कि इमीडिएट तुम्हारे लिए हमने कुछ प्लान किया है, जिस प्लान पे तुमने काम करना है, और उस प्लान पे काम करके मैं ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ साल 2024 पे तुम्हें बैच लगवा के दूँगा। सवाल एक है, जवाब भी एक है, तुम्हें मेरा साथ देना, मुझे तुम्हारा देना, से बाहर नहीं जा उतना करना है। मैं सात बजे उठाऊं, सात बजे उठना है, सार रात को ग्यारह सोना है, ग्यारह सोना है। रास्ता मेरा है, हाथ मेरा है, पकड़ना तुमने, जान ले मैंने जाना है, अचीवमेंट तुम्हें मिलेगी, कामयाबी तुम्हें मिलेगी, वादा मेरा है, साथ रहना पड़ेगा।
आ गए।
ये क्या होगा, प्लीज थोड़ा ध्यान दें, अपने आप को अनम्यूट ना होने। इससे क्या होगा कि आपने अक्सर देखिए लीडरों के साथ ऐसा होता है, मैं ऑफिस में जाता हूं, मैं विजिट करता हूं, तो वो उनके साथ ऐसा होता है, नाइन्टी परसेंट चैलेंज में ऐसा आता है। किसी ने, मैं पिछली बार गया था वही पाँच लीडर उनके पास, अब की बार गया वही पाँच फिर है उनके पास। जब तो रिजल्ट क्या बदलेगा?
मैं दूसरी बार मिलने आऊँ, कम से कम दस लीडर होने चाहिए, पंद्रह होने चाहिए। और लीडर बनाना और लीडर बने ही रहना, उनका पक जाना, ये हमारी मिस्टेक होती है। क्यों? क्योंकि जब कोई लीडर बनता है तो हम उसे सिर्फ़ पता क्या कि दो तरह के लीडर होते हैं। देखिए, काम की बात बता रहा हूँ, जैसे करती ना किसी ने, बर्बाद, मैं इस बात को दोबारा, लीडर एक को हमने उठाया, जिस लीडर को हमने उठाया, लीडर बनाया, उसको हमने क्या दी? करछी। क्या दी? करछी। समझ रहे हो क्या? कि उसको काम दिया, पीजी चलाना, हैंडलिंग करना, क्लासेस देना, जो मैं नहीं कर पाऊँगा वो इसको देना। ये हुआ करछी वाला लीडर। यानी कि वो नेता जो एमएलए भी नहीं बनता और गाँव में कुर्ता पजामा लेके ऐसे घूमता है जैसे सीएम की पावर इसके पास है। लॉजिक समझ आया हो किसी को कि यानी वो लीडर वो नेता बनता है कि उसके पास पावर तो पंचायत प्रधान की भी नहीं होती है, घूमता ऐसे जैसे पता नहीं उसके पास सीएम की पावर उसकी जेब में, सीएम उसके साथ उठता बैठता है, सीएम जो ये जो बोलता है वो सीएम करता है। तुम चीजें थोप देते हो, वो क्या करता है, उससे लगता है कि सीनियर बोल रहे हैं हम कर रहे हैं, सीनियर बोल रहे हैं हम कर रहे हैं, बन जाओ। वो ऐसे ट्रैक पे चला जाता है, वो लीडर की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो ले लेता है, बट लीडर के काम क्या होते हैं वो वो भूल जाता है। आपसे भी मैं पूछूँ, एक महान लीडर के काम क्या होते हैं, आप अभी बताओगे, मैं बता रहा हूँ, अच्छा मैनेजमेंट करना, अच्छी टीम चलाना, अच्छी एजुकेशन देना, अच्छा सीखना। मेन काम तुम भूल जाते हो लीडर का, वो तुम मैं खुद भी नहीं करते हो तो तुम बोलोगे ही यार। महान लीडर तो वो है जो अपनी इनकम को हर महीने स्टेबल करे सर में, वो नहीं है जो अच्छी टीम को मोटिवेट करता है, जो अपने बिजनेस को भी वाइड करे। मतलब जिसको हम अगर चौराहे पे खड़ा कर देना, चारों तरफ से देखे दिल बाग बाग हो जाए कि यार इस कमी नहीं है, डिसिप्लिन देखे तो भी कमी नहीं है, इस लीडर की टीम का स्ट्रक्चर देखे वो भी परफेक्ट है, पर्सनालिटी देखे वो भी परफेक्ट है। समझ रहे हो बात को? वो होता है लीडर एक्चुअल में, जो सिर्फ हैंडलिंग ही नहीं करता, जो सिर्फ टीम ही नहीं देखता है, बल्कि हर महीने अपनी इनकम भी जनरेट करता है, बल्कि हर महीने अपनी इनकम भी जनरेट करता है, वो होता है। वन मिनट, ये दस मिनट का इशू बहुत ज्यादा क्रिएट हो रहा है, जिस रीजन से हमें बहुत दिक्कत आ रही है। एक्चुअली में ये पहली बार मेरे साथ हुआ है और आइंदा से हम ध्यान रखेंगे। प्लीज थोड़ा सा हमें वेट करना होगा।
थोड़ा सा कोई है अभी घर में शायद। ओके, सो हम जो है वो यहाँ पे पहुँचे थे कि हमें अपने जो है वो हर महीने लीडर्स क्रिएट करना बहुत जरूरी है ब्रदर। और वो वो वाले नेता नहीं बनाने, वो ले, इस बात को ध्यान रखिए, इस बात को, ये जो पॉइंट मैंने हाईलाइट किया था कि नए होने चाहिए, वो नए, और उन्हें ना सिर्फ जिम्मेदारी मत दीजिएगा, उनको वो सिर्फ वो काम मत बताइएगा जिसके बेनिफिट उनको पैसिव में हो, उन्हें वो काम भी बताइएगा जिससे वो ब्रेक ना हो, जिसके बेनिफिट उन्हें एक एक्टिव में हो, जिनके बेनिफिट उन्हें करंट टाइम पे हो रहे हो, जिससे उनकी इनकम करंट टाइम की बन रही हो और उनको रिजल्ट अच्छे मिल रहे हो। देखिए इससे क्या होगा, आपके जो आने वाले टाइम पे बड़े-बड़े चैलेंज होने वाले हैं, आप ब्रांड मैक्स चैलेंज कंपनी के अंदर वो लगाने वाले हो, ये वो लीडर है जो आपको उन बड़े-बड़े चैलेंजेस पे सपोर्ट करेंगे एंड बड़े-बड़े चैलेंजेस में आपको एक एनर्जी देंगे, आपको एक जो है बिजनेस स्ट्रक्चर देंगे, एक एम्पायर देंगे। समझ में आ रही मेरी बात? And secure future income is आपने पाँच अगर मार्च महीने में आपने डिसाइड कर दिया कि आपको इस साल के पाँच नए लीडर क्रिएट कर दिए, वो पाँच इस साल बनाने हैं, तो आप समझ जाओ आपने छह महीने की इनकम नहीं क्रिएट कर दी है। आपने ऐसे से पचास बना दिए, आप समझ जाओ आपने पंद्रह साल की इनकम जनरेट कर दी है। तो उससे आपका फ्यूचर का इनकम बहुत सिक्योर दिखता है। करना स्टार्ट करेगा, आप फ्री होना स्टार्ट हो जाओगे।
जितने बड़े लीडर क्रिएट हो गए उतना बड़ा एम्पायर हमें क्रिएट किया हुआ मिलेगा, एम्पायर क्रिएट किया हुआ मिलेगा। अगर हमने बेसिकली अपने एम्पायर को क्रिएट करना है तो हमें जो है वो नींव बनानी पड़ेगी। देखो, हवा में कभी छत नहीं डलती है ब्रदर, पिलर्स का होना बहुत जरूरी है। आप हवा में टीम को नहीं बना सकते हो विदाउट लीडर। आपकी टीम हो सकता है झटके में सौ की बन जाए, वो झटके में दस की आ जाएगी। इसीलिए ये बात कि सौ की अगर टीम बने तो उसको स्टेबल टीम बनेगी, वो तब बनेगी जब सौ में से कम से कम बीस हमारे पास हमारे पास एक अच्छे नेता हो जो अपनी कम्युनिटी को पांच पांच लोगों को इजीली टैकल कर रहे हो। इज इट इंपॉर्टेंट? अब आते हैं, आपको एक अच्छी आदत भी पालनी है, ये भी एक चैलेंज है, अपने आप से ये भी चैलेंज लेना है। सबसे बड़ी और सबसे अच्छी आदत, आपको मैंने कुछ तो हिंट भी दिया, लाइक बुक रीडिंग, आप जो है वो एक चैलेंज ले लो, इस महीने दो बुक पढ़नी है, बिजनेस बुक कोई भी हो, या एक बुक पढ़नी है इस महीने, खत्म कर देनी है पढ़ के, साइड कर देनी है। वो आपकी जो है वो मेंटल लेवल को पॉजिटिव फॉलो, कोई भी तो अपना अपना टाइम टेबल है, क्राउन है, कोई बोलने वाला तो होता नहीं, अपने काम को करते हैं, वापस चले जाते हैं। याद रहे इस बात का, आप अपनी एक टू डू लिस्ट क्रिएट करो, ये भी एक अच्छी आदत है, आप उसको प्रॉपर तरीके से इस महीने फॉलो करो। पर्सनालिटी डेवलपमेंट, आप पर्सनालिटी खरीद के नहीं दोस्त कि आप चले गए आपने कपड़े खरीद लिए और उसे रोज के कपड़े खरीद के पहन लिए, वो नहीं। Personality development by skill, by bill, आप जो है अपनी स्किल को, बिल को, एनर्जी, हर एक चीज को इंक्रीज करो एंड बढ़ाओ, जिससे आपको रिजल्ट अच्छा मिलना स्टार्ट होगा जो आप पर्सनालिटी को डेवलप करोगे। क्रिएट, आप इस महीने आपने डिसाइड करना है, मैंने अपने बिजनेस को बिल्डअप करने के लिए तीस दिन रिसर्च करना है, देन तीस दिन के बाद, और इस साल में देखिए इतिहास तब बनता है जब आपने वो किया होता है जो पहले कोई कर नहीं पाया। अभी तक तो मैं सब कुछ करके आया हूं, तुम्हारे से मेरे रिकॉर्ड नहीं तोड़े जा रहे हैं, तो इतिहास बनाने के लिए तुम्हें बहुत कुछ करना पड़ेगा। तो अपने इतिहास बनाना है ब्रदर, तो इतिहास भीड़ में रह के नहीं बनने वाला है, वो करना पड़ेगा जो हमने किया ही नहीं, हम भी नहीं कर पाए। ऑटोमेटिक आपका नाम हाईलाइट हो जाएगा और आपकी हिस्ट्री बननी स्टार्ट हो जाएगी। यहां पर भी जो है आपका एक पॉजिटिव साइन क्रिएट होगा एंड अच्छी चीज आपको यहाँ पे मिलेगी। ओके, पर्सनालिटी डेवलपमेंट आपकी, एंड नया भी आप डिसिप्लिन चैलेंज ले लो अपने आप से। डिसिप्लिन चैलेंज जो है आप मॉर्निंग में उठने से लेकर पूरे दिन की अच्छी अच्छी आदतें, बुरी आदतें डिलीट करना, अच्छी आदतें पालना, फिटनेस भी साथ में रखना है, खान पान का भी ध्यान रखना है, जितना वक्त ऑफिस में देना है, वेल डिसिप्लिन देना है, अपने फोन को साइड रख के अपने टीम पे प्रॉपर काम करना है, या जो है पूरी कम्युनिटी में प्रॉपर काम करना है, हर एक जगह पे प्रॉपर वक्त देना है। वहां से क्या होगा, आपके बिजनेस में और उछाल आएगा। ये मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूं आप सभी की।
यहाँ से चीजें हमें पता चलती है कि हमारा बिजनेस कैसे अप हो रहा है। तो ये चैलेंज आप इनमें से कोई भी एक अच्छी आदत आप चूज कर लो, या इसके अलावा भी अगर आपके पास हमारा फिफ्थ पॉइंट है, पांचवी हैबिट है। अब मैं यहाँ पे अगली जगह पे जाने से पहले मैं मीटिंग को एंड कर रहा हूँ, दोबारा से सेम लिंक ज्वाइन कर लें, बिकॉज ये 40 मिनट का इशू आज रहेगा ही रहेगा। सॉरी फॉर डिस्टर्ब कि मैं आप सभी को इस पे डिस्टर्ब कर रहा हूँ और आपको डिस्टर्ब होना पड़ रहा है। सो प्लीज एक बार फिर से आप जो है वो इसको uh, दोबारा से ज्वाइन करोगे लिंक को। मैं मीटिंग को एंड करूँगा थोड़ी देर। ओके, सो हम इसको।